आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के साथ। भारत का गौरवशाली स्वतंत्रता संग्राम आधुनिक विश्व के अब तक के सबसे बड़े संघर्षों में से एक है। आकाशवाणी समाचार आपके लिए प्रतिदिन इस संग्राम की एक झलक लेकर आता है।
12 नवंबर 1930 को पहला गोलमेज सम्मेलनलंदन में शुरू हुआ था। 1919 में गांधी जी के नेतृत्व में किए गए असहयोग आंदोलन के साथ स्वतंत्रता आंदोलन अपने चरम पर था। इसी दौरान पारित भारत सरकार अधिनियम 1919 में भारतीयों की मांग के अनुरूप शासन की सभी शाखाओं में उनकी अधिक भागीदारी का प्रावधान नहीं किया गया था।
ब्रिटिश राजव्यवस्था के एक खास वर्ग के बीच भी भारत को प्रभुत्व का दर्जा देने की मांग बढ़ रही थी, इसलिए भारत सरकार अधिनियम 1919 के कार्यान्वयन की जांच के लिए साइमन कमीशन नियुक्त किया गया था। तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमसे मैकडोनाल्ड ने साइमन रिपोर्ट को अनुकूल न मानते हुए उन्नीस में लंदन में गोलमेज सम्मेलनों की एक श्रृंखला आयोजित करने का निर्णय लिया। ऐसे तीन सम्मेलनों का आयोजन किया गया।
पहला गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 तक आयोजित किया गया था। सम्मेलन से पहले महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। नतीजतन कांग्रेस ने इस सम्मेलन में भाग नहीं लिया, लेकिन अन्य भारतीय दलों के प्रतिनिधि और कई शासक इसमें शामिल हुए।
पहले गोलमेज सम्मेलन के परिणाम कुछ खास नहीं रहे और भारत में सविनय अवज्ञा जारी रही। ब्रिटिश सरकार ने महसूस किया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को भारत में संवैधानिक सरकार का भविष्य तय करने में शामिल किए जाने की जरूरत है। ब्रिटिश भारत सरकार ने गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच बातचीत के लिए अनुकूल माहौल बनाने के लिए कांग्रेस के राजनीतिक नेताओं को रिहा कर दिया।
पहले गोलमेज सम्मेलन की समाप्ति के बाद तेज बहादुर सप्रू, सीवाई चिंतामणि और श्रीनिवास शास्त्री ने महात्मा गांधी को वायसराय लॉर्ड इरविन से बातचीत के लिए मनाने की कोशिश की। मार्च 1931 में वार्ता के बाद गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए और गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने तथा दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए सहमत हुए।
12 नवंबर प्रसिद्ध भारतीय शिक्षाविद और स्वतंत्रता सेनानी पंडित मदन मोहन मालवीय की पुण्यतिथि भी है, जिन्हें महामना भी कहा जाता है। उनका जन्म 25 दिसंबर 1861 को इलाहाबाद में हुआ था। उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय में पढ़ाई की, फिर वे एक स्कूल शिक्षक और बाद में वकील तथा एक अखबार के संपादक बने। वे हिंदू महासभा के संस्थापक भी माने जाते हैं।
असहयोग आंदोलन में मालवीय एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। मदन मोहन मालवीय 1928 में लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू और कई अन्य लोगों के साथ साइमन कमीशन के विरोध में शामिल हुए, जिसे अंग्रेजों ने भारत के भविष्य पर विचार करने के लिए स्थापित किया था।
जैसे ही इंग्लैंड में ब्रिटिश खरीदें अभियान ने पैर पसारने शुरू किए, मदन मोहन मालवीय ने 30 मई 1932 को एक घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें भारत में भारतीय खरीदें आंदोलन पर ध्यान केंद्रित करने का आग्रह किया गया था।
मालवीय 1931 में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में एक प्रतिनिधि थे। सरोजनी नायडू की गिरफ्तारी के बाद 1932 में दिल्ली में कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त होने के कुछ ही दिन बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मालवीय को 25 अप्रैल 1932 को दिल्ली में साढ़े चार सौ अन्य कांग्रेस स्वयंसेवकों के साथ गिरफ्तार कर लिया गया।
स्वतंत्रता से पहले मालवीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र ऐसे नेता थे जिन्हें चार कार्यकाल के लिए इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था।
मालवीय ने हमेशा हिंदू मुस्लिम एकता के प्रयास किए। सांप्रदायिक सद्भाव पर उनके दो भाषण काफी प्रसिद्ध हैं। उन्होंने पहला 1922 में लाहौर में और दूसरा 1931 में कानपुर में दिया था। 1933 में कांग्रेस के कलकत्ता सत्र में अपने अध्यक्षीय भाषण में मदन मोहन मालवीय ने कहा था,
मैं सभी हिंदुओं, मुसलमानों, सिखों, ईसाइयों, पारसियों और अन्य देशवासियों से प्रार्थना करता हूँ कि वे सभी सांप्रदायिक मतभेदों को भुला दें और सभी वर्गों के लोगों के बीच राजनीतिक एकता स्थापित करें।
इस घर को देखकर हम कहते हैं कि इसका रचने वाला कोई चतुर पुरुष था, जिसने रहने वालों के सुख के लिए जो जो प्रबंध आवश्यक था उसको विचार कर घर रचा। हमने रचने वाले को देखा भी नहीं तो भी हमको निश्चय होता है कि घर का रचने वाला कोई था।
शिक्षा और समाज सेवा के अपने संकल्प को पूरा करने के लिए उन्होंने 1911 में अपनी जमी जमाई वकालत छोड़ दी। जीवन भर संन्यास की परंपरा को निभाने के लिए उन्होंने समाज सेवा के लिए जीवन समर्पित करने की घोषित प्रतिबद्धता का पालन किया। लेकिन जब चौरी चौरा मामले में 177 स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी की सजा सुनाई गई तो मदन मोहन मालवीय ने अपनी प्रतिज्ञा के बावजूद उनका मुकदमा लड़ा और एक सौ छप्पन स्वतंत्रता सेनानियों को बरी कराया।
देश के शैक्षिक मानकों के उत्थान में गहरी दिलचस्पी रखने वाले मालवीय 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के प्रमुख संस्थापक थे।
जनता के प्रति मदन मोहन मालवीय की चेतना ने उन्हें हिंदी भाषा के साप्ताहिक Abhyuday, the leader of Allahabad, अंग्रेज़ी भाषा के एक दैनिक और हिंदी मासिक मर्यादा के प्रकाशन के लिए प्रेरित किया। मदन मोहन मालवीय को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के साथ भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इसके साथ ही आजादी का सफर आकाशवाणी समाचार के संग श्रृंखला की ये कड़ी समाप्त हुई। मिलते हैं कल अगली कड़ी में।